नमस्कार साथियों, जय हिंद। ACP चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यह सेट जो कि bihar daroga का जो नोटिफिकेशन आने वाला है उसके लिए, बीपीएससी 68 का जो एग्ज़ाम है उसके लिए, एसएससी सीएचएसएल के एग्ज़ाम के लिए भी यह सेट महत्वपूर्ण होगा। साथ ही बात करेंगे कि जो एसएससी जीडी का भी एग्ज़ाम हो रहा है उसमें भी यह सेट कारगर है। और बात बात बाकी जितने भी जैसे एएलपी टेक्नीशियन का भी भर्ती जल्द ही आने वाला है, साथ ही ग्रुप डी भी आएगा 2024 में चुनाव को मद्देनज़र रखते हुए, एनटीपीसी, तो सभी एग्जामों में यह क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे और पूछे जाते ही हैं, क्योंकि हर एग्जाम में जो है कि एक सा ही पैटर्न कर दिया है जीके का, जीके जीएस का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। यह सेट नंबर अपना छः है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न कि लाल मिट्टी की प्रकृति होती है। तो जो लाल मिट्टी की प्रकृति होती है वह अम्लीय होती है, ठीक है। तीन तरह के होते हैं, अम्लीय, क्षारीय और उदासीन, ठीक है, जानते होंगे आप लोग, ठीक। देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, दक्कन पास निम्न में से किसके मध्य स्थित है? तो जो दक्कन पास है वह दक्षिण अंडमान और लघु अंडमान के मध्य स्थित है। कौन सा? दक्कन पास। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, किसने बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर कहा था? तो किसने कहा था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया था कि। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे, किस राष्ट्रीय उद्यान को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है? तो पक्षियों का स्वर्ग जो है वह केवलादेव घाना नेशनल पार्क को कहा जाता है, ठीक है। तो केवलादेव घाना नेशनल पार्क कहाँ है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, त्रिशूल पर्वत शिखर किस भारतीय राज्य में अवस्थित है? तो यह पर्वत शिखर जो है यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। कौन सा? त्रिशूल पर्वत शिखर। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे कि माही सुगंधा निम्न में से किसकी फसल की प्रजाति है? तो जो माही सुगंधा है यह धान की प्रजाति है। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, बाजार का नियम निम्न में से किसने प्रस्तुत किया? तो इसे जो है जेबी से के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे कि किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग को प्राथमिकता दी गई थी? तो वह पंचवर्षीय योजना जो है वह दूसरी थी जिसमें भारी उद्योग को प्राथमिकता दी गई थी। और सभी जानते हैं कि जो पहली पंचवर्षीय योजना थी यह कृषि पर आधारित थी, है ना। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे कि सर्वप्रथम किस देश के देश ने जो है कि मूल्यवर्धित कर, जिसे वैट कहा जाता है, वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है, को लागू किया था। तो उसे लागू करने वाला देश कौन सा था? तो वह फ्रांस था। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे, एकमात्र सेक्यूअरी कौन सी है जहां कश्मीर कश्मीरी महामृग पाए जाते हैं? तो वह जो है दाचीग्राम है, जो कि जम्मू कश्मीर में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे कि जीव मंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य है। तो इसका उद्देश्य क्या है? कृषि उत्पादों पर प्रयोग और विकास, वन उत्पादों पर प्रयोग और विकास, वन भूमि के वनस्पति एवं प्राणी का परीक्षण। तो यह सभी जो है कि सही है, जीव मंडल का सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे कि बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इस शब्द का प्रयोग जो है जी रोसेन के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा बल सदैव आकर्षित होती है? तो वह बल जो है गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है, ठीक है, जो सदैव आकर्षित होती है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो वह कौन सी नहीं है? तो ध्वनि तरंग जो है यह विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, जबकि रेडियो तरंगें हैं, प्रकाश तरंगें हैं, माइक्रोवेव है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे कि शुष्क क्षेत्र का धनोद जिसे एनोड कहा जाता है वह किसका बना होता है? तो यह जो है कार्बन का बना होता है, शुष्क क्षेत्र का धनोद। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, हर्षचरित्र में यमचेट्टी का उल्लेख मिलता है, यमचेट्टी होते थे, तो यमचेट्टी कौन से होते थे? तो यमचेट्टी जो है वह रात्रि में पहरा देने वाली स्त्रियां होती थी जिसे यमचेट्टी कहा जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे, चिदम्बरम का चोल मंदिर किस धार्मिक समूह से संबंधित है? तो यह मंदिर जो है वह नयनार से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे, किसी विलयन में विलयन की कुल मात्रा का तथा उसके मिश्रित विलेय की कुल मात्रा का अनुपात कहलाता है। तो यह अनुपात जो है विलयन की सांद्रता कहा जाता है। यह केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे कि निलंबन कणों का आकार कितना होता है? तो जो निलंबन कणों का आकार होता है वह दस के पावर पाँच से दस के पावर सात सेमी के बीच होता है। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, अम्ल क्रियाशील धातुओं के साथ अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्पन्न करता है? तो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न किया जाता है। बताते चले कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो नाभिकीय मॉडल अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने दिया था, बिल्कुल सही है। ग्रहीय मॉडल नील बोर के द्वारा दिया गया था, यह भी बिल्कुल सही है। और क्वांटम मॉडल जो है एरविन श्रोडिंगर के द्वारा दिया गया था, यह भी बिल्कुल सभी सही है। ग्रहीय मॉडल की बात की गई है, अगर वही ग्रह के बात करते हैं तो उसके खोजकर्ता कौन थे? केपलर, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे कि क्लोरीन अणुओं के बीच कैसा सहसंयोजन बंधन होता है? तो कैसा होता है? एकल सहसंयोजन बंध होता है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, आवर्त सारणी के किस वर्ग के तत्वों को सामूहिक रूप से क्षारीय मृदा कहा जाता है? तो वह जो है वर्ग दो के होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे, लूनर कास्टिक निम्न में से किसे कहा जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, उसमें लूनर कास्टिक कौन सा है? सिल्वर नाइट्रेट को लूनर कास्टिक भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका हृदय चार कक्षीय होता है? पक्षी, मगरमच्छ और मानव, इन सभी का जो है कि हृदय जो है वह चार कक्षीय होता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आमाशय अम्ल का निषेचन सही है, बड़ी आंत जल का अवशोषण करता है, बिल्कुल सही है, छोटी आंत पचे हुए भोजन को रुधिर वाहिकाओं में अवशोषण करता है, यह भी सही है। जबकि यकृत का काम जो है वह शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि नहीं है, यह गलत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखेंगे, मानव शरीर के परिसंचरण तंत्र के किस भाग में ऑक्सीजन रहित रक्त का प्रवाह होता है? तो किस में होता है? तो महाशिरा में होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखेंगे, कि बाष्पोत्सर्जन के लिए पौधे की निम्नलिखित रचनाओं में कौन जिम्मेदार है? तो इसके लिए जो है स्टोमेटा जिम्मेदार है बाष्पोत्सर्जन के लिए। वहीं जाइलम का काम क्या होता है? पौधों में जल को ले जाना, ठीक है। वहीं बात करें फ्लोएम की, तो फ्लोएम का काम क्या है? वह फल मतलब खाना, खाना ले जाता है, ठीक है। तो जाइलम और फ्लोएम से यही सम, समझते हैं हम लोग। और स्टोमेटा का तो जान ही गए कि बाष्पोत्सर्जन का काम क्या है, स्टोमेटा का काम है। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा जीव पराग परागकणकारी है? तो कौन सा है? तो चमगादड़ है, मधुमक्खी है, पक्षी है। यह सभी जो है जीव परागकणकारी है। क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे कि खानवा का जो युद्ध हुआ था जिसमें बाबर और किस शासक के बीच युद्ध हुआ था? तो बाबर और राणा सांगा लड़ा था, ठीक है, खानवा के युद्ध में। इसका एक जानते हैं बाबर का युद्ध का, पा खा चंग घा, यह ट्रिक है, पानीपत, खानवा, चंदेरी और घाघरा का युद्ध, ठीक है। तो ऐसे करके बनाते हैं अपन ट्रिक। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे कि दक्षिण भारत में वैष्णव संतों द्वारा स्थापित द्वैताद्वैत सिद्धांत किस संत से संबंधित है? तो यह जो है निम्बार्काचार्य के द्वारा संबंधित है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की, सल्तनत काल में कृषि विभाग से संबंधित था। तो कृषि विभाग जो है वह दीवाने कोही से संबंधित था। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखेंगे कि द्वितीय जैन संगीति कहाँ हुई थी? तो यह जन द्वितीय जैन संगीति जो है वह बलभी, बलभी कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे कि प्रसिद्ध अरबी लेखक अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो अलबरूनी यह सभी जानते हैं कि मोहम्मद गजनी के समय में आया था। कौन सा? अलबरूनी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ निम्न में से कौन सा है? तो पंचविश जो है वह सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे कि गांव में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। कौन सा? गांव में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन है? तो बंगाल गजट है, जो कि सत्रह सौ अस्सी में जो है कि प्रकाशित हुआ था। और बंगाल गजट के लेखक कौन है? जेम्स ए हिक्की, ठीक है, यह भी महत्वपूर्ण है, राइटर भी उसका। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे, भारत में नागरिक सेवा का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को जो है भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखेंगे, बताते चले कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन उसको शेयर नहीं करते, सिर्फ कमेंट करते हैं कि अच्छा है सर, बहुत अच्छा है सर, है ना। तो वीडियो को भी शेयर करेंगे और टेलीग्राम चैनल से हमारे जुड़िए, जो कि आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है और बहुत सारे सेटों का भी दिया गया है। इसमें देखें उनचालीस नंबर में सूची एक और सूची दो का मिलान करना है। तो जो विश्व भारती है, तो विश्व भारती के लेखक कौन है? तो विश्व भारती के लेखक हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है, संस्थापक। वहीं अभिनव भारत के बी डी सावरकर जी हैं। वेद समाज के वेद समाज के संस्थापक कौन है? तो जो अपना वेद समाज के संस्थापक हैं वह केशव चंद्र सेन है। वहीं देव समाज के पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री जी हैं। तो इसका राइट आंसर जो है उनचालीस का वह डी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है देख लेते हैं। शासन की संसदीय प्रणाली यह ब्रिटेन से ली गई है, बिल्कुल सही है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व यह आयरलैंड से लिया गया है, बिल्कुल सही है। समवर्ती सूची यह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, यह भी जबकि मौलिक कर्तव्य जो है इसका विचार अमेरिका से नहीं, कहाँ से लिया गया है? रूस से लिया गया है। ठीक है, तो इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे कि धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह जो है अनुच्छेद 109 में वर्णित है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखेंगे, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है। तो संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? राज्यों का संघ है। ठीक है, यह भी वीवीआई प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखेंगे, धर्म आदि के आधार पर विभेद या प्रतिषेध एक मूल अधिकार है, निम्न में से किसके अधीन वर्गीकृत किया गया है? तो यह जो है वह समता के अधिकार पर जो है कि वर्गीकृत किया गया है। समता का अधिकार अनुच्छेद कितना में है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। इससे क्या है, क्वेश्चन आपको बहुत लंबे समय तक याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव जो है भारत का राष्ट्रपति करता है, यह गलत है, तो इसी का राइट आंसर यही हो जाएगा। बाकी जो है ए बी और डी सभी बातें सही है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी पंचायत राज संस्था से संबंधित नहीं है? तो कौन सी नहीं है? तो जी बी के राव समिति यह है, एल एम सिंघवी समिति यह भी है, अशोक मेहता समिति यह भी है, जबकि पी बी एन राव समिति नहीं है। ठीक है, तो यही राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखेंगे, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया था? तो यह जो है वह उनहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है कि दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखेंगे कि बोहरा समिति का संबंध है, तो जो बोहरा समिति है वह राजनेताओं तथा अपराधियों की साठगांठ की एक समिति है, उसी के लिए बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखेंगे, एक ही राज्य में बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? तो वह नदी जो है वह लूनी नदी है, यह शायद राजस्थान में बहती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे कि विश्व कप फुटबॉल के प्रथम विजेता देश है, तो वह जो है उरुग्वे देश है। और वर्तमान में फुटबॉल जो है वह कौन सा देश ने जीता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, है ना। क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जो है यवनों का भारत पर आक्रमण के विषय के बारे में बताता है? उससे पहले बता दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और प्रवीण सर का कहना है कि edu teria का एक पेड़ जो है edu teria के नाम से ही लगाएं या फिर अपने नाम से ही लगाएं, तो एक पेड़ आप जो है कि ज़रूर लगाएं। ठीक है, तो पचास का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? गार्गी संहिता। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।